नमस्कार दोस्तों, जय सिया राम। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मैं एक जैन मंदिर के सामने खड़ा हूँ और आप लोगों को आज मैं अयोध्या में जैन मंदिर दिखाने वाला हूँ। आप देख सकते हो पुराने जो इमारत है वो टूट रही है और इधर जो नए बन रहे हैं वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। मैं भी पहली बार ही चल रहा हूँ और आज आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर देख सकते हो वॉचमैन भी हैं आइसक्रीम बेचने के लिए। ये जा रहे थे भाई साहब, लेकिन इन्हें अंदर नहीं जाने दिया जाएगा। और इधर भाई अंदर काम चल रहा है, बहुत सारे ईंटें गिरे हैं। इस साइड देख सकते हो बिल्डिंग्स बने हैं और ये अंदर है। और देखिए वीडियो बना रही है पब्लिक। ईट ईंटें बिछाई जा रही हैं, ईंटें भी बिछाई जा रही हैं और जे सी बी चल रही है। और इधर है आपका कार्यालय, इस मंदिर का कार्यालय भी है भाई, ऑफिस। तो ये है ऑफिस और सामने है हम लोगों का मंदिर। तो हम लोग वहाँ मंदिर पर जाएंगे। और यहाँ पर बहुत सारी गाड़ियाँ भी हैं जो कि खड़ी हैं और काफ़ी अच्छी जगह पर हैं। और अगर आप कभी आए हैं और जैन मंदिर पर नहीं आए हैं तो एक बार ज़रूर आइएगा। यहाँ पर काम चालू है और काफ़ी बड़ा मैदान है, लग रहा है कि मतलब जैन मंदिर है। इधर पटरे और सरिया ये सारी चीज़ें गिरी हुई हैं और काम चल रहा है। और देखिए आप, एक ख़ास बात मैं आपको बता दूं कि जैन मंदिर के सामने जो फ्लैग लगा है वो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है हमारा। जहाँ तक मैं मानता हूँ ये सबसे बड़ी ख़ास बात होगी इस मंदिर की, क्योंकि दोस्तों हर मंदिर पर धर्म का लगा होता है, धर्म का झंडा लगा होता है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो नेशनल फ्लैग लगा है हमारा। ये काफ़ी गर्व की बात है। और सलिए देख सकते हो, सलिए एकदम जैसे क्या बोले आपको, जैसे होता है मोटा मोटा, मतलब इतना मोटा ये लगभग होगा एक इंच इतना मोटा। हमारे गांव में जैसे लट होता है उतना मोटा है भाई, ये देख सकते हो। और ये पतले हैं और बहुत सारे सामान हैं। एक जे सी बी उस साइड चल रहा था, एक जे सी बी इधर भी चल रहा है। ये भाई ये कुछ सामान है।
यहाँ दोस्तों थोड़ी ऊंचाई में दीवारें जोड़ दी गई हैं और उसमें बालू भर दिया गया है और उस पर काम हो रहा है। ये भैया हम आगे एकदम मंदिर के पास। जय हो। मतलब एक अलग ही डिज़ाइन है, मतलब लग रहा है कि एकदम जैन मंदिर है। वाह भाई, अंदर जिसकी मूर्ति लगी है ना, मैं दिखाऊंगा आपको, भगवान बुद्ध की मूर्ति लग रही है। ओहो दोस्तों, कभी भी आना तो ज़रूर आना, एक बार तो ज़रूर आना, आप ज़रूर आइएगा। वाह, जय हो। यहाँ के जो भी भक्त हैं बड़े ही शांति से बैठे हुए हैं और मंदिर काफ़ी आलीशान बना हुआ है। तो ये है दोस्तों मंदिर। और ख़ास बात एक और कि यहाँ पर जो गेट लगा हुआ है भाई, वो पूरा कांच का है, पूरा कांच का, इतना भारी गेट है और ये पूरा कांच का है। दोस्तों अब मैं दिखाता हूँ आपको इसका मैदान। आप देख सकते हो मैदान भाई यहाँ से चालू होगा। ये देखिए भाई, हम लोग ये जो दिख रहा है ये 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 गेट है और इस गेट से हम लोग आए हैं, वहाँ से हम लोग आए हैं और इतने दूर चल कर आए हैं भाई। इतने दूर आने में इतना बड़ा वीडियो बना है, आप देख सकते हो। दोस्तों मैंने वीडियो में आपको गलत इन्फॉर्मेशन दिया था, ये नेशनल फ्लैग नहीं है, इसमें चार कलर है, तो I am very sorry. और दोस्तों अगर आप कभी भी ayodhya में आएँ, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा। और भगवान बुद्ध के दर्शन करिए आप लोग। जय श्री राम। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।